हेलो अबरिबन वेलकम दू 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 चैनल अगरिकल्ट्ट्ट्ट्र स्टडीज मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का यह जो वीडियो है वो काफी इंपोर्टेंट और साथ में लेंदी होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के दौरान मैं अगरिकल्ट्ट्र मिटियॉरलो इनके बारे में हम बात करेंगे उसके बाद हम जानेंगे कि cloud formation क्या होता है और उसका classification क्या होता है clouds का formation जब हम कर चुके होंगे तो हम फिर बारिश भी करवाएंगे क्योंकि बादल आये हैं तो बारिश भी करवानी पड़ेगी यानि कि उसके बाद हम जानेंगे कि precipitation का जो process होता है हाना तो वो क्या होता है कैसे होता है और उसकी types यानि कि rain, snow, sleet and hail इनके बारे में भी इस वीडियो के दौरान हम बात करने वाले हैं और जैसा कि मैंने बताया कि ये वीडियो थोड़ा lengthy होने वाला है तो इस वीडियो के अंदर मैं जगा जगा पर छोड़ी छोड़ी memes वगरा भी डालता रहूँगा ताकि आपकी इस वीडियो के अंदर connectivity बनी रहे आप ज़्यादा बोर ना हो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं humidity के बारे में humidity यानि की नमी क्या मतलब होता है कि भई the amount of water in the air is known as the humidity की air के अंदर amount of water यानि की पानी कितना available है उसी को तो हम क्या कहते हैं humidity यानि की नमी कहते हैं ठीक है तो अब यह जो humidity है उसको हम तीन तरह से measure कर सकते हैं हाना उसमें से जो पहला है type वो है absolute humidity absolute value मतलब कैसे निकालेंगे देखिए the mass of water vapor in volume of air मतलब किसी particular volume of air के अंदर मान लेज़े कि वो कुछ भी हो सकता है volume अना तो उसके अंदर कितनी कितना mass available है water vapor का कितना amount kg के अंदर या gram के अंदर available है उसे हम क्या कह सकते हैं absolute humidity कह सकते हैं example लेना चाहें तो देखिए कि मान लीज़े कि कोई 2 meter cube volume है air का उसके अंदर 10 gram water vapor available है तो फिर 10 upon me 2 यानि कि 5 gram per meter cube के रूप में जो value आएगी वो क्या होगी absolute humidity होगी वहीं अगर हम बात करें specific humidity की तो specific word जब भी यूज़ किया जाए तब समझ जाना कि उसके अंदर कुछ ना कुछ एक unit यानि एक एकाई की रूप में लेने वाले हैं तीसरी चीज़ देखिए वो है relative humidity, relative humidity मतलब किसी situation से हम relate करने वाले हैं तो और यह चीज़ यह भी ध्यान रखीगा कि यह most common measurement है यही वास्तों में क्या measurement का सबसे common तरीका है जिसको percentage की रूप में निकाला जाता है क्या होती है relative humidity किसे compare कर रहे हैं किसे relate कर रहे हैं हम इसे तो water vapor required for saturation state saturation state मतलब एक हद तक कोई भी air जो है एक हद तक ही तो नमी को रख पाएगी पानी को hold कर पाएगी न तो उस highest state को हम कह सकते है saturation state तो उस saturation state के अंदर कितनी नमी आ सकती है अपान में water vapor है कितनी किसी particular air के अगर हम compare करते हैं relate करते हैं तो जो relative humidity आती है मतलब जो humidity आती है उसे हम relative humidity कहते है ठीक है multiplied by 100 है तो इसका मतलब यह जो data है वो किसमें आता है तो हम देखते है percentage के अंदर आता है तो चलिए अब हम बात करते हैं condensation process के बारे में condensation यानि संगनन क्या होता है यह change of state of water मतलब water का अपनी state को change करना कौन सी state से तो देखते हैं हम vapor से liquid form में भाप से सीधा पानी में बदल जाना इस condition को हम क्या कहते हैं इस process को हम कह सकते है condensation process अब देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी substance जब अपनी state change करता है तब उस दौरान उसे एक heat की जरत होती है जिसे हम कहते है latent heat हिंदी में जिसे कहते हैं गुप तूश्मा तो इस process के अंदर क्या होता है in this process latent heat is released और वो कितनी release होती है तो 540 calorie मतलब minus 540 minus लगाने का परपस यह है कि यहाँ energy release होती है कि भई किसमें से किसमें बदलना है तो vapor से बदलना है liquid में तो कुछ energy release करनी पड़ेगी कितनी energy 540 calorie release करने पड़ेगी ठीक है अब देखिए यह तो हुआ भाप से पानी बदलना अब अगर ही सोची भाप अगर सीधा ही बरफ में बदल जाए तो उस process को क्या कहेंगे उस process को हम कहेंगे deposition ठीक है इस state के अंदर जो इस process के अंदर जो energy release होएगी उसे हम क्या कहेंगे तो वो कित condensation nuclei के बारे में बात करते हैं condensation nuclei क्या है वास्ता में यह चोटे particles हैं जिनके ओपर condensation होने वाला है मतलब the particles on which the condensation occurs example salt, gas, gas molecules, dust particles, gas molecules, dust particles, इनके ओपर जहां condensation का process होगा तब इन particles को हम क्या कहेंगे condensation nuclei कहेंगे ओके आगे होगी बात समझ में आपके अब हम लास्त पढ़ने वाले हैं कि forms of condensation condensation की कौन कौन सी forms होती है जैसे कि dew, fog, frost and mist के बारे में एक चीज़ और आप ध्यान रखेंगे कि smog क्या होता है smog जो है, वो दो चीज़ों का mixture है, smoke और fog, smoke वो वाला smoke की बात नहीं हो रही है smoke मतलब जैसे कि किसी industrial area में या कह सकते हैं कि ऐसी जगा जहां pollution बहुत ज़्यादा है वहाँ जो smoke है, धुआ है, वो जब fog के साथ मिल जाता है fog क्या होता है, उसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले है जब fog के साथ वो मिल जाता है, तब जो condition create होती है, उसे हम smog कहते है है, ऐसा एक haze भी होता है, haze क्या है, smog की जैसा ही होता है लेकिन उसमें particles जो होते हैं, वो बहुत ज़्यादा छोटे होते है ठीक है, तो यह अब आप हम पढ़ेंगे कौन सी, और forms पढ़ेंगे condensation की तो चलिए अब हम condensation की सबसे पहली form, यानि की dew के बारे में बात कर लेते हैं dew, mountain dew, टर के आगे जीते है, तो उसके अंदर dew क्या होता है, condensed moisture in the form of liquid droplets condensed moisture मतलब क्या हुआ, कि moisture जो होता है environment में, वो condensed हो जाता है, किसके form में, liquid form में water की छोड़ी-छोड़ी droplets के form में बदल जायाएगा, जब वो moisture, तब क्यों बनेगा, as a consequence of contact cooling मतलब किसी ठंडी चीज के contact में आकर, moisture अब छोड़ी-छोटी पानी की बून में बदल रहा है, तब इस form को हम क्या कह रहे हैं, dew कह रहे हैं, ओके, अब देखिए, ऐसा कौन सी ठंडी, वो होगा, object होगा, तो देखिए, on any vegetative or hard rapidly cooling object, मतलब या तो कोई vegetative हो सकता है, मतलब कोई पौधा हो गया, पौधे के ओपर हम देख सकते हैं, या हम कहें कि जैसे कोई खिडकी है, कांच की खिडकी है, अना तो ऐसी जगहों पर ये जो moisture है, contact में आता है, और जल्दी से किसम में बदल जाता है, condensed होके, पानी की बोल में बदल जाता है, तो इसे हम dew कह सकते हैं, ओके, next point को समझने से पहले हम जान देते हैं, कि dew point क्या होता है, dew point क्या होता है, dew point एक ऐसा point है, temperature point है, जिस पर हम देख सकते हैं कि maximum condensation हो चुका है, ठीक है, saturated condition आचुकी है, तो उस condition में, मतलब कि जितनी vapor बदल सकती थी, moisture में बदल चुकी है, तो उस form में, और वो जो liquid है, वापिस vapor में भी नहीं बदल रहा, तो हना इस condition जो create हो जाती है, उस point को, उस temperature को हम dew point कह सकते हैं, इस condition पर क्या होता है, absolute vapor pressure बराबर हो जाता है, saturated vapor pressure के, अब ये क्या चीज है, absolute vapor pressure का मतलब ये हुआ, कि कोई भी जो vapor available है, air के अंदर, वो जो pressure create कर रही है, वो होता है, absolute vapor pressure, saturated condition के अंदर, मतलब maximum जितना vapor आ सकती थी, air के अंदर आ चुकी है, उस condition के अंदर जो pressure create हो रहा है किसी भी object के उपर vapor की वज़े से, तब उसे हम क्या कह सकते है, saturated vapor pressure कह सकते है हमने अभी जाना कि dew point ऐसा temperature है जहाँ saturation maximum हो चुका है, तो उस वज़े से हम देखते है, saturated vapor pressure बराबर हो जाता है यहाँ पर किसके absolute vapor pressure के, ओके अब देखिए, still or calm air is favorable for dew, मतलब जब शान्त हवा होती है ना, जब हवा हैं ज़ोड से नहीं चल रही होती तो उन conditions के अंदर क्या होता है dew बनता है, इसको ध्यान रखेंगे आप MCQ बगए रखेंदर पूछ लेते हैं कि still and calm air is favorable for the dew, ओके, next चीज़ देखिए वो है frost, frost मतलब पाला, राजिस्थान में बोलते हैं ना, पालो पढ़ गियो, तो पाला क्या होता है, it is the ice formed directly from the water vapor, water vapor directly ही अगर सीधा ice में बदल जाए, ऐसे पहले पानी में बदल रही थी तब तो हमने उसे कहा dew, सीधा ही ice में बदल जाए, तब उसे हम कहेंगे frost, okay, it is happened when the dew point is lesser than the freezing point, जब dew point जो था, freezing point, यानि कि 0 degree Celsius से भी नीचे आ जाता है, उस condition के अंदर हम क्या करते हैं, देखते हैं, कि जो vapor होती ही, वो सीधा ही किसमें बदल जाती है, ice में, बदल जाती है, तो उस condition को हम frost, यानि पाला कहते हैं, तो dew को क्या कहते हैं, dew मतलब ose, okay, तो चलिए अब dew और condensation form के बारे में बात कर लेते हैं, जिसमें से तीसरी है, fog, fog क्या होता है, कि small droplets of water, पानी के ऐसी छोटी बुन दें, condensed and remain suspended, जो condensed हुच चुकी है, और लटकी भी है, suspended मतलब क्या है, हवा में ही suspend हुई भी है, इंद the ground, मतलब ground, जमीन के पास में जो air है, उसके अंदर पानी की बुन्दिज जो है, वो क्या है, condensed होके वहीं रुकी हुई है, तो which reduces the horizontal visibility, जिसकी वज़े से horizontally visibility कम हो जाती है, मानलो अगर यहां fog हो, आपके और इस camera के बीच में, तो sorry, मेरे और camera के बीच में, तो क्या होगा, कही जा सकती है, fog के लिए, कि एक तरह का बादल है, जो कि जमीन के पास में है, उसी को fog कह रहे है, ठीक है न, और कहा है, दीखो एक चीज, fog और mist क्या होता है, अगर आप से कोई mist की definition पूछले तब आप क्या कहेंगे, mist की definition भी same यही कही जा सकती है, कि small droplets of water condensed and remain suspended in the air near the ground which reduces the horizontal visibility can be set to the mist, न, तो लेकिन फरक क्या रहा फिर, अगर यही कि यही definition mist में भी आ सकती है, तो इसमें फरक क्या रहा, तो यह question आ सकता है, कि fog और mist में difference क्या होता है, तो ध्यान रखेंगे आप, the difference between the mist and fog is that mist contains more moisture than the fog, mist के अंदर fog से ज़्यादा moisture होता है, होता fog जैसी form ही है, mist भी ए कैसे अलग होती है, visibility in fog, fog के अंदर हम देख सकते हैं कि 1 km तक साफ दिखाई देता है, मतलब visibility होती है 1 km तक, लेकिन mist के अंदर हम देख सकते हैं 1 से 5 km तक, मतलब इसके अंदर visibility ज़्यादा होती है, परक याद रहेगा आपको, mist में moisture ज़्यादा, और visibility भी ज़्यादा, कितन mist के अंदर जो भी condensation nuclei होता है, उसके ओपर moisture की layer थिकर होती है, मतलब मोटी होती है, तब ही तो of course हम कहारे है, mist के अंदर क्या होता है, moisture ज़्यादा होता है, तो इस तरह से हमने condensation वाला part जो था, वो यहाँ पर खतम कर गया, तो चलिए अब इस वीडियो के second part के बारे में ब बहुत helpful होने वाली यह चीज़, अगले exam के लिए, तो क्या है, cloud formation and classification के अगर हम बात करें, तो उसमें सबसे पहले बात करते है, cloud की, इसकी definition पुछे जाती है, clouds होते क्या है, an aggregation of minute drops, aggregation मतलब समून, minute drops मतलब पानी की छोटी-छोटी बून्दों का, समून बन जाएगा, of water droplets suspended in the air at higher altitude, suspended मतलब रुका हुआ रहना, तो यह aggregation जो है, किसी particular height के उपर जब रुका हुआ रहेगा, तब इसे हम देखके क्या बोलेंगे, ओहो, यह तो बादल है, तो मतलब उसे clouds कहेंगे, एक important चीज़ देखिए, कि nephology, nephology is the study of clouds, या science, तो इसे ध्यान रखेंगे, हम nephology क्या होती है, study of clouds होती है, और एक चीज़ देखिए, unit of measurement, मतलब इसको मापने की इकाई क्या है, clouds को किस unit से नापते हैं, तो हम देखेंगे, octa से, octa, octa word का मतलब ही वैसे आपको ध्यान हो, तो 8 होता है, अना तो 0 to 8 इसकी value भी होती है, मतलब अगर हम कहें 0 octa है, तो मतलब एकदम खुला है, आसमान है, मतलब कोई भी बादल नहीं है, या बहुत कम बादल है, 8 octa कहें तो मतलब बहुत सारे बादल हैं, बहुत सारे dense है, माहौल तो उस condition में, तो इस तरह से कुल मिला कि unit है, measurement की octa, ठीक है, अब next देखते है, iso nap, iso nap, iso bar, iso therm, इस तरह की terms काफी बार आचुकी है, आइसो nap क्या हो जाएगा, imaginary lines joining the place of equal clouds, ऐसी दो जगाएं जहां पे clouds लगबख बराबर से हैं, उनको अगर हम map पे किसी एक line से जोडेंगे, तो उस line को हम क्या कहेंगे, iso nap कहेंगे, एक चीज़ ध्यान रखना, iso height क्या होता है, iso height होता है, imaginary lines joining place with the same equal rainfall, अ बारिश का नीचे से ना पाजाएगा, बादल अलग रूप में ना पे जाएगे, तो अगर सिर्फ clouds के बारे में बात हो रही है, तो वह हम कहेंगे, equal clouds वाले area के बात हो रही है, तो आईसो nap हो लोगा, आईसो rainfall की बारे में बराबर बात हो रही है, तब हम उसे आईसो height कहें है, जैसा कि आप जानती होंगी, कि sunlight जब समुंदर वगेरा के उपर जब आती है, तो वो क्या होता है, समुंदर का पानी वेपराइज होता है, उसकी भाब बनती है, अब वो जो भाब उपर जाती है, तो फिर क्या बनाती है, बादल मनाती है, तो process क्या होता है, देखो, when this air, मतलब यह जो एपराइज़ एर है air rise due to increase in temperature, गरम हो जाने की वज़े से उपर की तरफ उठ रही है, the pressure being less, और जब environment का बाकी pressure कम है, तभी तो यह उपर उठती जा रही है it expands and cools until temperature is equalized यह तब तक उपर उठती जाती है, जब तक के हम देखते हैं कि इसका temperature कम ना हो जाए, तो उसके बाद क्या होता है, if cooling proceeds further, अब यह कसी particular height के बाद जाने के बाद भी अगर cooling होती रहती है, इनकी cooling proceeds further, it till the saturation, एक saturation point तक जाने तक यह cooling होती रहती है then the water vapor condenses and cloud forms, तब उस condition application में जो water vapor उपर वहुँच चुकी है जो ठंडी हो रही है, cooling हो रही है अब वो condensed हो जाती है और फिर condensed होके एक जो group बन जाता है, aggregation बन जाता है उसको हम क्या कहते हैं, clouds कहते हैं इस तरह से form होते हैं यह clouds तो चलिए अब हम बात करते हैं clouds के classification के बारे में ठीक है, तो देखिए इस topic को आपन नीचे से start करते हैं कैसे, according to their height यानि की बादलों की उंचाई है height and expense मतलब कितना वो फैले हुए हैं, कितना expanded है density, मतलब उन कितने जादा dense हैं, और साथ में transparency, मतलब उसमें से light कितनी गुजर जाती है, कितनी नहीं गुजर पाती इन चार basics पे on the basics of these four things हम clouds को majorly चार तरह से classify कर सकते हैं कौन सी है वो चार classes तो देखिए, पहले, सब सब पहले हम कह सकते हैं वो है serious clouds serious उसके बाद है cumulus उसके बाद है stratus and last one is nimbus ये तो उपर-उपर से हम कह सकते हैं कि बड़ा classification है चार main जो family कह सकते हैं categories है, वो कौन-कौन सी है तो वो है serious, cumulus, stratus and nimbus ठीक है, अब इनके भी हम देखते हैं जो combinations बनेंगे serious, cumulus से जुड़ जाएगा, zero cumulus बन जाएगा, तो वो सब हम आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन अभी आप याद कर लिजी कि चार major categories कौन-कौन सी है वो है serious, cumulus, stratus and nimbus इसको याद करने के लिए इस तरह से याद करेंगे हम CICUSN CICUSN की रूप में क्यों अच्छा ऐसा हमने पहले पहले भी इस तरह से हमने एक चीज़ याद की थी, वो क्या था TSMTE, हाना TSMTE वो क्या था प्रोपोस्पेर, हाना stratosphere, mesosphere उसके बाद thermosphere और अलास्ट में exosphere, TSMTE की रूप में मैंने का था कि आप बार-बार repeat करेंगे तो आपको CITUSN अब देखिए cirrus के बारे में हम कुछ बाते और इन सब के बारे में कुछ-कुछ important बाते जो हैं वो अभी समझ लेते हैं cirrus cirrus जो होता है उसमें हम देखते हैं ये जो बादल होते हैं cirrus clouds वो feathery और fibrous होते हैं feathery मतलब punk जैसे पंक जैसे एकदम पतले पतले और हम देख सकते हैं fibrous जैसे ये बादल दिखाई देते हैं और इसका आप मतलब भी लिखा है cirrus word का मतलब होता है curl curl मतलब घुमे होए आप जानते ही हैं कि punk जो होते हैं इस तरह से घुमे भी होते हैं curly होते हैं तो कहने का मतलब यह जो हुआ, यह clouds जो होते हैं, feathery and fibrous होते हैं, curly होते हैं, और हम देख सकते हैं, इनकी height, height कितरी होती है, तो 7 to 12 km, और साथ में लिखा है highest, मतलब सबसे ज़्यादा उंचाई पर कौन से बादल देखे जाते हैं, तो वो serious clouds से देखे जाते हैं, और इनकी height क 12 km तक देखी जाती है, always white, यह हमेशा कैसे होते हैं, white color के होते हैं, निर्मा सफीदी, तो उस तरह से कह सकते हैं, यह एकदम white होते हैं, और जो second type है, वो है cumulus, यहाँ जैसे इसका मतलब समझा रहा है, इसका मतलब होता है curl, वैसे cumulus word का मतलब आप समझेगा, cumulus word का मतलब होत है धेर, तो ऐसा लगता है कि इसके अंदर woolly and bunchy, मतलब उन का किसी ने धेर आसमान में पटक दिया हो, हाना, तो मतलब इस तरह के clouds होते हैं, cumulus clouds, and woolly and bunchy with rounded top and flat base, इसका जो top होता है, वो होता है round, और जो कि base जो होता है, नीचे से एकदम flat होते हैं, आई बात समझ में, उन क इसा डेर, जिसका top तो round है, लेकि नीचे से वो क्या है, फ्लैट से है, इनकी height हम देखते हैं, तो ये chart से 7 km की height पर देखे जाते हैं, और खास बात ये है, exist in patches and scattered, patches मतलब ऐसा लगता है, टुकडों के अंदर क्या है, बादल आसमान के अंदर हैं, और फैले हुए हैं, scattered हैं, अब ये फैले वादल भी आगे जाके मैंने जैसा की बताया, किसी ना किसी दूसरे cloud से जुड़ जाएंगे, तो किसी और नए cloud का formation होगा, वो आप नेक्स लाइड में पढ़ने वाले हैं, लेकिन अभी इस तरह से आपने समझा कि cumulus clouds क्या होते हैं, अब देख लीजे तीसर बिछा दी हो किसी ने आस्मान में, तो क्या है, like, look like sheet, sheet मतलब क्या होगा, जैसे चदर की जैसे हम कह सकते हैं, sheet की रूप में दिखाई देता है, और stratified in or in layer, layers की रूप में दिखता है, पूरी की पूरी layer बन चुकी एक बादल की, तो वो पूरी की पूरी layer हम कह सकते हैं, व इसमें से light ज्यादा गुजर नहीं पाती, गुजरती है, ज्यादा नहीं गुजर पाती, nimbus cloud, important है, क्या, nimbus cloud, black and dark color के, एक्दम काले घने बादल जो होते हैं, वो होते हैं, nimbus clouds, extremely dense होते हैं, बहुत ज्यादा dense होते हैं, opaque to the ray, मतलब इसमें से light जो हो बाहर नहीं आपाती जैसे कि अपन कभी-कभी नहीं होता कि दिन के वक्त हमें ऐसा लगता है, यह तो शाम हो गई, 12 बज़े इसा लगता है कि शाम की 6 बज़े हो, ऐसा कि होता कि अचानक से जब काले बादल आ जाते हैं, काले बादल जब शाज आते हैं, तो उसको आपन कह सकते हैं, वो nimbus clouds हो cumulus, stratus and nimbus clouds, ओके, तो चलिए अब हम clouds के classification के बारे में बात करते हैं, clouds का classification है, उसमें चार main categories आप अब भी तक पढ़ चुके हैं, क्या है वो, cirus, cumulus, stratus और nimbus, अब इन चार categories के combination से जो sub-categories बनेगी, उनके बारे में हमें discussion करना है, तो पहले आप यह समझेए कि यह families की र बनेगी, चार तरह की families बनेगी, कौन सी, A, B, C और D, D family जो है, वो next slide के अदर पढ़ रहे हैं, अभी A, B और C के बारे में discussion करने वाले हैं, यह जो family है, वो हैं बड़ी लोग, यानि सबसे जो highest clouds हैं, मतलब high clouds जो हैं, जो कि 6 km से 12 km की height ते, मतलब कम से कम 6 km तक देखे जाए और उपर, highest, इस कहां तक 12 km तक देखे जाते हैं, ऐसे clouds जो हैं, वो high clouds की family है, B clouds कौन से हैं, जो middle class हम जैसे हैं, जो कि कह सकते हैं, 2 से 6 km की range में, कम से कम 2 km और ज्यादा से ज्यादा 6 km की height पर देखे जाएंगे, वो B clouds की family हैं, और तीसरा आप समझ चुगे होंगे, कि C family जो low clouds होंगे, जो ज्यादा नीचे हैं, दर्ती के सबसे ज्यादा पास में जुड़े वे हैं, तो कह सकते हैं, हमकी 2 km की height तक ही, जो clouds देखे जाते हैं, वो कौन से होते हैं, तो हम देख सकते हैं, वो C, यानि की low clouds होते हैं, अब जो A clouds हैं, उसके अंदर कौन कौन से clouds रखे और कुमिलस, मतलब cirrus जो हमने पहले पढ़े थे, अब वो कम्बाइन हो जाएंगे किस के साथ, cumulus के साथ, cirrus cumulus, दोनों मिलके क्या मनाएंगे, cirrus cumulus, अब जो cirrus के अदर हम cirrus के भी characteristics और cumulus के characteristics, दोनों के मिलेवे characteristics देखेंगे, दोनों के मिलेवे गुन देखेंगे, याना तो मतलब देखो, 0 का मतलब तो क्या हुआ कि यह high altitude पे होंगे, अपने पहले जाना था, कि serious clouds जो होते हैं, वह जादा height पे होते हैं, highest clouds कहे जाते हैं, नाम के आगे cumulus भी जुड़ा हुआ है, तो अब यह कौन से height, highest तो है ही, पट साथ में है, characteristic कौन से रख रहे हैं, cumulus वाले, हम देखते हैं कि wool के धेर जैसे बनते वे दिखाए देंगे, मतलब cumulus वाले character six देखे जाएंगे, तो उसे हम कहेंगे, zero cumulus, एक चीज़ में important term दी जाती है, कि light ripped sand, ऐसा लगता है देखने में, जैसे कि, जो मिट्टी होती है, मिट्टी जैसे ripe कर दी जाए, मतलब इस तरह से दार सी बन जाती है, जो उसको कह रहे हैं, तो वो आली चीज़ बताई गई है, कि light ripped sand देखने में ऐसा लगता है, जैसे मिट्टी के उपर दार सी बन गई हो, ठीक है, आगया होगा, zero cumulus समझ में, और character six लिखना चाते हैं, आप पढ़ना चाते हैं, अच्छे से, तो नीचे चार लिखे रहने का मकसद मेरा यही है, ताकि आप इसको इस से रूप मिलाना है, तो याद रख सकें, अब सिरो किसमे मिलने वाले हैं, status से combine होंगे, तो मतलब सिरस वाले character भी होंगे, इसमें, status वाले भी होंगे, status वाले मतलब, status मतलब एक पूरी की पूरी layer बन जाएगी, तो इसलिए लिखावा है, यहाँ पे cover large area, मतलब यह वाले जो बादल होते हैं, एक तो पहली बार बहुत जादा height पे होते हैं, क्योंकि यह सिरस है, सिरो नाम में आ रहा है, और साथ में बहुत बड़ा area cover करते हैं, क्यों, क्योंकि हमने सिखाता है, कि जो layer के पूरी layer बना लेते हैं, वो होते हैं, status, तो दोनों का combination क्या बन गया, सिरो status बन गया, create hello, hello क्या होता है, hello देखो यह चीज है, कि sun जो होता है, सूरद जो होता है, उसके आगे जब यह बादल आ जाते हैं, तब sun के चारो तरब कुछ rings बनती भी नज़राते हैं, ठीक है, उस situation को hello बोलते ह सकते हैं, कि ऐसे कौन से बादल हैं, जो hello form करते हैं, h-a-l-o, hello, वाल, hello नहीं, h-a-l-o, hello, ठीक है, तो मतलब यह कौन करते हैं, तो हम देखते हैं, सिरो status करते हैं, अब बात करते हैं, बी फैमिली की, बी फैमिली के बारे में क्या है, वही, middle family, इसके लिए एक term याद रख हैं, अब यह क्या है, यह क्या है, जब बादल देखे जाते हैं, तो यह ऐसा लगता है, यह ऐसा लगता है, बेडों का जुन जा रहा हो, ऐसा देखने वाली की imagination है, तो उसके लिए एक टाम दी जाती है, आपको याद रखना है, और दूसरा क्या हो सकता है, अल्टो स्ट्र अल्टो स्ट्रेटर्स मतलब, अल्टो मतलब बीच में, स्ट्रेटर्स मतलब स्ट्रेटिफाइड बादल होंगे, ठीक है, तो उन दोनों की characteristics, अच्छे आप नीचे पढ़ लीजेगा, नाम से अगर आप एकदम particular याद रखेंगे, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, इस बाद ध्यान रखनी है हमें कि ये स्ट्रेटर्स की characteristics अल्रडी हम बढ़के आ चुके हैं, चलो next के बारे हम बात करते हैं, stratocumulus, मतलब stratified तो होंगे, लेकिन कौन से stratified होंगे, cumulus clouds, cumulus clouds के आपने बात करें, पैचिस के अंदर जो होते हैं, वो आले clouds जो होंगे, अगर बहुत ज्यादा फैले में हैं, लंबा जौडा sheet जैसा structure सा बना रहे हैं, अब उसे हम कहेंगे stratocumulus, large globular mass sheet इस तरह से लिखा हो है, word to word आप इसे समझ सकते हैं, तीसरा जो है वो है निम्बो स्टैटस, निम्बस clouds के बारे में आपने क्या समझाता, कि निम्बस clouds जो होते हैं, वो ग कहेंगे निम्बो स्टैटस clouds, ठीक है, ठीक, डार्क, ग्रे, यूनिफॉर्म लेयर, यूनिफॉर्म लेयर क्यों वही, क्योंकि यह स्टैटस नाम आ रहा है, इसके अंदर, give steady precipitation, और से लगाता, steady में तो धीरे, धीमी सी लगातार बारिश, जो होती है, इन clouds की वज़े से दे चलिए अब family D की बारे में बात कर लेते हैं, मतलब चौती family, कौन सी family है, अचा अब यह जो family है ना, अभी तक तो हमने high clouds, middle clouds, low clouds देखे, अब height के साब से नहीं है, अब यह है formed due to vertical development, अब इस तरह की जो D family है वो vertical development से बनने वाली है, मतलब बादल अब क्या होंगे, नीचे स खटे होते जाएंगे, खटे होते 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 होते, क्या हो जाएंगे, उपा उंचाई तक खटे होंगे, हाना, तो कहने का मतलब यह वह vertical development से बनने वाले हैं यह clouds, ठीक है, इसके अंदर दो clouds रखे जाते हैं, एक तो वही है पहले वाला, cumulus clouds, cumulus clouds की characteristics भी वही हैं, जो पहले बढ़े थे, कि irregular dom shaped होता है, look like cauliflower with wool pack and dark appearance, हाना, थोड़े से dark color क्यों होते हैं, और देखने में cauliflower मतलब full govi जैसे दिखाए देते हैं, और क्या है, irregular dom shape होता है, irregular सा dom बनता है, dom मतलब समझते हैं आप, गुंबद, हाना, तो irregular सा गुंबद सा बनता हो, नजर सा दिखता है इसके तो यह वारे clouds जब इखटे होने लग जाते हैं, vertical moment दिखाते हैं, तो उसको हम family D में रख सकते हैं, इससे इंपॉर्टेंट एक और category देखो, वो है cumulonimbus, cumulonimbus clouds कौन से हैं, देखो, यह जो cumulus clouds हैं, अब nimbus clouds से जब जोडने लगते हैं, यह वारे clouds जो थे cumulus clouds, नीचे जो eyes and water, मतलब इनके अंदर eyes and water होता है, मतलब जादा थोड़ी उचाही तक जा रहे हैं, हाना, जैसे development होता जा रहे है, सबोस कीजिए, और काफी उपर उचाही तक है, उपर उचाही तक है, तो वहाँ तो ice होगी, और नीचे नीचे जो होगा, वहाँ पर बानी होगा, तो इस जो वीडियो किया था, cyclones के उपर, उसके अंदर जो बादल थे, वह वास्तों में कौन से थे, cumulon nimbus clouds ही थे, ये clouds आपस में मिलते हैं, और cyclones, voilet winds, voilent मतलब बहुत ज़्यादा, voilet नहीं, voilent है, voilent मतलब मान लिजे, बहुत ज़्यादा तभाही मचाने वाले winds, thunderstorm hills, औ hoilet, ये सब बनाने वाले clouds कौन से होते हैं, तो हम देखते हैं, ये होते हैं, cumulon nimbus clouds, ओके, तो इस तरह से हमने इस वीडियो का second part भी complete कर लिया, हाना, तो मतलब अब तक हम atmospheric humidity और cloud and cloud classification के बारे में पढ़ चुके हैं, तीसरा part और आपको सुनना है, उसके बाद ये वीडिय यो, कहतो हो जाएगा, अच्छा, आप जानते होंगे कि ये जो weather है, हमारा weather है, उसके अंदर 6 main elements होते हैं, उसमें से पहला element हम कहते है, atmospheric pressure होता है, फिर winds है, temperature होता है, और humidity होती है, cloudiness होता है, और last, छटा element जो होता है, precipitation, ठीक है, और ये जो पहले 5 element वोले हैं, उसके उपर म methodology की, उसमें आप उसे देख सकते हैं, और अब ये जो छटा element है, precipitation, उसके बारे में हम बात करेंगे, precipitation मतलब कुछ होता है, नीचे आना, नीचे आना मतलब कैसे, जैसे आपने chemistry के अंदर कभी सुना हो, कि हम कहते हैं कि reaction जब होती है, एक element की दूसरी element से, तो कुछ ऐसा compound बन liquid और solid forms falling on the earth surface, मतलब अब बादल जो बन चुके थे, उसमें से कुछ liquid या solid की form में नीचे आने वाला है, तो इस process को हम क्या कहेंगे, precipitation कहेंगे, हना, अब इसके result क्या होगा, या तो बारिश होगी, या फिर हम देखते हैं, और rain हो गया, snow हो गया, hail हो गया, और आगे जो types है हैं, उसके warm detail में discuss करने वाले ही हैं, लेकिन अभी आपको समझ आ गया होगा कि precipitation क्या होता है, अब देखिए precipitation का जो process है, उसे एक burgeoning theory के नाम से जाना जाता है, मतलब एक scientist है, उसकी theory है, इसको दो parts में divide कर दिया जाता है, कहा जाता है कि, इसमें main दो parts कौन से होते हैं, तो ह अब इस process की दो parts है, उसको पहले detail में देख लेते हैं, कौन-कौन से steps हैं, जिसकी वज़े से precipitation होता है, तो तब से पहली चीज़ देखिए, वो है vaporization, vaporization मतलब क्या है, पानी vaporized होता है समंदर के उपर, उसके बाद वो उपर जाता है, तो condensed होता है, उसका condensation होता है, उसके ब बदल रहे हैं, बाप के जो molecule हैं, वो बदल रहे हैं, किसके अंदर, water molecules में, और water molecules वापस बदल रहे हैं, बाप में, तो एक equilibrium set हो जाता है, उसके बाद formation of ice crystal होता है, इतनी हुचाई पर जा चुके हैं, ठंड़क बहुत ज़्यादा होगी, तो उससे वहाँ पर क्या होंगे, आइस के crystals बनेगे, अब यह जो ice के crystals हैं, इसके उपर जो बचीवी vapor है, वो deposit होगी, तो मतलब vapor deposition of ice crystal, vapor का deposition अभी इस वीडियो के starting में हमने जाना था, कि vapor सीधा ही अब किसमें बदल जाएगी, ice के अंदर form में बदलेगी, तो यह जो molecule होगा, या ice का crystal होगा, वो बड़ा ह नहीं पाएगी, हाना हवा एक हत्ता की तो लटका के रख पाएगी उसको, इतना भारी हो गया तो वो नीचे आजाएगा, तो वो नीचे आने लगेगा, तो फिर वो melt होगा, पिगलेगा, पिगलते हुए फिर वो पानी के बून बन जाएगा वापिस, और ultimately बारिश होगी, तो समझाया, precipitation का इस तरह से process होता है, इस theory के लावा, एक collision theory भी कहाई जाती है, या Collissance theory कहीं जाती है, Collissance theory के अंदर यह कहा जाता है, कि जैसे यहाँ ice crystals मिलके बड़ा बना रहे हैं उसको growth बना रहे हैं, तो वहाँ यह कहा जाता है कि दो या छोटे-छोटे molecule मिल जाते है, Collissance हो जाता है, उनका और वो एक बड़ा molecule बन जाता है, मतलब बड़ा ice crystal बन जाता है, तो वो भी एक theory होती है, लेकिन इस theory के थिरू मैंने समझाने ही कुशिश की है, किसको precipitation के process को, अच्छा एक चीज और बताना रहे गई, वो क्या है, कि देखिए, fog, dew और frost हमने पड़े वो प्रिसिपिटेशन के अंदर count नहीं होते, क्योंकि उसमें कुछ नीचे नहीं आ रहा, उसके अंदर हम देख रहे हैं कि atmosphere की humidity ही condensed होके क्या हो रही है, पानी वगेरा के अंदर बदल रही है, पानी या बर्फ में बदल रही है, तो वो precipitation का हिस्ता नहीं है, इस चीज को औ प्रिसिपिटेशन ही है, शौंक मैं लिखाओ है, और दूसरा है solid precipitation, अगर पानी की रूप में या liquid form में हो रहा है, तब उसे हम कहते हैं, क्या liquid precipitation, और solid की form में या ice की form में हो रहा है, तब उसे हम क्या कह देते हैं, solid precipitation कह देते हैं, liquid precipitation के अंदर दो चीज़ आती है, एक drizzle और काता है रेन ड्रिजल तब कहते हैं हम उसे जब जो बुंदे आ रही है उसका साइज 0.5 mm से कम होता है कितने से कम 0.5 मत आधा mm से भी कम साइज की अगर छोड़ी जोड़ी बुंदे अरही है तो उसे उस कंडिशन में उस रेन को ही हम क्या कहेंगे ड्रिजल कहेंगे ठीक है रेन कप कहेंगे उसे फिर हम बारिश कप पर्टिगुलर कप कहा जाए उसे तब कहा जाना चाहिए जब 0.5 mm से ज्यादा साइज है उन बुंदों का ठीक है या mcq के अंदर पूछे ज कुछ और important terms क्या है वो rainfall measurement बारिश क्यों हो रही है उसको measure किस device से कर सकते हैं हम तो वह है रेन गौज रेन गौज एक तरह का क्या होता है कि एक देख सकते हैं इसको मेटर रीडिंग्स वगरा लिखी भी होती है तो पता चल जाता है कि कि कितनी बारिश होई है एक दिन में त Pre должен qy rainy day किस दिन को हम rainy day कहेंगे iter तब कहेंगे जब पॉइंट 5 mm ज्यादा बारिश ओरी है और एफेक्टिव रेनपॉल के बारे है definition पूछी जाती है क्या होती है effective rainfall तो देखिए total rainfall कितना हुआ है और पौदों से evapotranspiration कितना हुआ है मतलब वाशपोच सर्जन कितना हुआ है हना उन दोनों का जो difference होता है total rainfall minus actual evapotranspiration आगे बात समझे इन दोनों का difference है उससे हम effective rainfall कहते है ठीक है it is a difference between the total rainfall and actual evapotranspiration ओके तो चलिए अब हम precipitation की तीन और forms की बारे में बात कर लेते हैं यानि की snow, sleet and hail की क्या होते हैं इनके बारे में यह तीनों ही क्या है solid precipitation की forms है मतलब कि अब जो precipitation होने वाला है वो ice की form में होने वाला है हना इसमें भी बारफ किरेगी इसमें भी इसमें भी इसमें भी इसमें भी इसमें भी तो फरक क्या होगा आपको समझी कैसे snow when the temperature is lower than zero degree precipitation takes place चुरू सकते हैं when the temperature is lower than zero degree मतलब जब temperature zero degree Celsius से कम हो जाता है उस condition गंदर precipitation takes place in the form of flax of snow तब precipitation snow की flax के रूप में आता है flax मतलब क्या कह सकते हैं कि छोटी-छोटी snow की जो कह सकते है crystal या समू के रूप में आता है तो उसको कह सकते हैं कि यह flax of snow की रूप में गिरता है इसी को हम क्या कहते है snow fall कहते हैं ठीक है यह जो snow fall है इसके आप जब नीचे description box में PDF available है उसमें पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि snow के कुछ benefits भी होते हैं जैसे कि एक अच्छा important benefit में बताऊं आपको तो अगर मालीजी कि snow जब गिर चुकी है किसी जगा पर surface कर अर्थ surface पर तो हम देखेंगे कि जो उसके contact में soil है वो तो थोड़ी ठंडी हो जाएगी लेकिन उसके और भी नीचे जो soil है मिटी है वो उसका temperature जो है maintained रहेगा क्योंकि आप ये जो snow की जो layer बन चुकी है उसने क्या कर दिया उसका environment से connection तोड़ दिया तो इससे क्या होगा नीचे जो पौदी की roots है वो एक optimum temperature में रहेंगी आना तो मतलब कह सकते हैं हम उस condition में root zone जो है वो थोड़ा safe रहेगा ठीक है तो मतलब snow की benefits भी होते हैं नीचे आप उसे पढ़िएगा और अब देखते हैं sleet के बारे में sleet क्या होता है यह important है it is a mixed form of rain and snow कोई आपसे पूछ ले rain और snow मतलब बारिश और बर्फ बारी का मिला उजला रूप क्या कह सकते हैं हम तो उसे sleet कह सकते हैं ठीक है sleet कह सकते हैं which freezes as it falls through a cold layer near the surface हम देखते हैं जब बारिश आ रही होती है और अर्थ के surface के पास में ऐसी कोई atmospheric layer जिसमें temperature बहुत जड़ा कम है तब वो बारिश की बूंदे convert हो जाती है किसमें बर्फ में तब उस condition को हम कह सकते हैं sleet कह सकते हैं ठीक है आगे बाद frozen rain नाम की term किसके लिए use की जाती है तो sleet के लिए use की जाती है hills के बारे में आप already जानते हैं hills मतलो ओले ओला व्रश्टी जिसको हिंदी में कहते हैं तो round pellets of ice having diameter more than 5 mm 5 mm से बड़े बड़े कितनी भी हो सकते हैं तो उसे हम क्या कह सकते है आइस के जो गोले होते हैं उसको हम क तो अबको समझा आया होगा कि snow sleet hills कैसे बन रहे है मतलब अलग अलग तरह का conditions के अंतर snow जो है वो कितना compact हो रही है कितना condensed होके आ आरी है उस वज़े से हम देखते है अलग अलग तरह का formation देख रहे है precipitation देख रहे है इसे हम क्या कह रहे है snow sleet और hill एक चीज़ और लिखी र करते हैं तो एट लास्ट अब एक छोटेस टॉपिक के ओपर और बात कर लेते हैं उसके बाद ये वीडियो पका खतम हो जाएगा क्या है वो इंपोर्टन टॉपिक देखिए आर्टीफिशन रेंफॉल काफी बार इसके पर कुशन आता है आर्टीफिशन रेंफॉल क्या होता है तो देखिए आर्टीफिशन रेंफॉल एक तरह की प्रैक्टिस है तो मतलब प्रैक्टिस ऑफ आर्टीफिशली इंडूसिंग और इंक्रीजिंग इंडूसिंग और इंक्रीजिंग मतलब बढ़ावा देना आर्टीफिशली बढ़ावा देते हैं किसको बढ़ावा देत कहते हैं तो उस process को हम क्या कहते है आटी विशीन रेंफॉल कहते हैं करितरियम वर्षा जिसके हैं तो उसके बारे मिला चल लोगे जो फॉरिंट पार्टिकल्स आपने डाले है और एक्सटरनल एजेंट आपने जो डाला है वह क्या हो सकता है ड्राइज हो सकता है मतलब सूखी बर्फ हो सकती है, मतलब जिसको हम कहा सकते हैं CO2, solid CO2, carbon dioxide का solid form उसे डाला जा सकता है या silver iodide, AGI, यह important है ध्यान रखेंगे आप इसे silver iodide जो होता है उसे डाला जाता है और salt powder etc इन चीजों को डाला जाता है इस process is known as cloud seeding और इस process को क्या कहते हैं हम, cloud seeding कहते हैं, artificial rainfall की definition समझा गई आपको, इस तरह से external agents जो हम बरसा रहे हैं बादलों पर तो उसे हम कहते हैं cloud seeding, ओके, एक टीज और देख लीजे, this is done by the aeroplane and rocket, अब नीचे से फुआ रहे हैं तो नवारेंगे नहीं हम भाना, तो फिर क क्या करेंगे, aeroplane से उपर से क्या की जाती है, बरसात की जाती है, इनके उपर मतलब बरसाए जाते हैं ये, तो aeroplane या rockets के help से artificial rainfall किया जाता है, तो इस तरह से हमने एक और important topic कवर कर लिया, क्या artificial rainfall, तो ये था हमारा आज तक का सबसे बड़ा और सबसे important वीडियो, अगर Thank you for watching this video, I wish कि इस वीडियो से related भहुत सारी question आपके examination में हैं, और आप साथ ही इससे attempt भी कर पाएं, अच्छे से attempt कर पाएं, और हमीशा की तरह इस वीडियो से related जो भी matter है, उसकी PDF नीचे description box में available है, साथ में अगर आप General Agriculture की knowledge and question में इंटरस्ट रखते हैं, तो आप हमें Instagram, Facebook या Telegram पर follow कर सकते हैं, और इसी तरह की वीडियोस के लिए जड़ि रहिए Agricultural Studies से